हेलो एवरीवन, आज है 23 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे HCL Tech के बारे में। एक हज़ार एक सौ पैंसठ रुपये का शेयर है। जब से इसके नतीजे आए हैं तब से ये शेयर लगातार टूट रहा है। भयंकर गिरावट हमें देखने को मिली ज़रूर है और वीडियो में हम उसके बारे में बात भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो HCL Tech का शेयर जो है वो एक हज़ार एक सौ पैंसठ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और अगेन वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले बता दूं कि वीडियो के अंत में हम एक और बढ़िया शेयर के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वापस लौटते हैं HCL Tech के ऊपर। एक हज़ार एक सौ पैंसठ रुपये का शेयर है। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में यहाँ पर तीन परसेंट की गिरावट है। देखिए नतीजे से पहले अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही थी। बारह सौ रुपये से शेयर तेरह सौ रुपये तक चला गया, तेरह सौ पचास तक गया था। रिजल्ट्स आए, लगातार टूटा। और रिजल्ट्स तो चलो अच्छे थे, खराब नहीं थे रिजल्ट्स, लेकिन जैसा कि मैंने हमेशा कहा था पहले जब नतीजे आने भी वाले थे तब भी मैंने कहा था कि देखो हर बार ये प्रथा रही है, चाहे विप्रो के शेयर को देखो या एचसीएल को देखो, नतीजे के बाद गिरावट देखने को मिलती है यहाँ पर, और लेकिन जब टूटेगा तो खरीदारी के मौके भी होंगे। अब हो क्या रहा है यहाँ पर कि देखो IT industries में ना जो रेजिग्नेशन चल रहे हैं अभी, खास करके बड़ी बड़ी कंपनियों में, चाहे विप्रो हो, इन्फोसिस हो, एचसीएल हो, टीसीएस हो, रेजिग्नेशन की वजह से होड़ लगी हुई है। जो रेजिग्नेशन पहले दस परसेंट के हिसाब से लगते थे वो बीस बाईस परसेंट पर चले गए हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक मेजर इश्यू है। स्टार्टअप्स कल्चर जैसे जैसे बढ़ रहा है, जो बड़ी बड़ी IT companies है वहाँ पर रेजिग्नेशन देखने को मिल रहे हैं। और इसीलिए देखो फॉर, फॉर सेफ्टी नेट अगर देखा जाए तो अभी जो IT companies हैं वो ज़्यादा लोगों को रिक्रूट करना शुरू कर रही है, ताकि अगर रेजिग्नेशन ज़्यादा पड़ते भी है तो ज़्यादा उनको दिक्कत ना हो। तो वो एक सोल्यूशन ज़रूर वो लोग लेकर आ रहे हैं अभी। लेकिन पिछले एक साल का अगर, अगर हम ग्राफ देखें एचसीएल टेक्नोलॉजी का, तो पिछले एक साल में सिर्फ सत्रह परसेंट का ग्रोथ है। टूट गया था, नौ सौ रुपये तक भी गया था ये, दोबारा बहुत बड़ी रैली थी ये। नौ सौ रुपये से ये जो तेरह सौ पर पहुंचा, बहुत बड़ी रैली थी। और ये जब दोबारा पहुंच रहा था तब मैंने कहा था कि अभी तेरह सौ रुपये पर मत खरीदना। रीज़न ये है कि इससे पहले भी इसी लेवल से टूट चुका है शेयर, और दूसरी बात नतीजे आने के बाद शेयर टूटता है, तो इसलिए मैंने मना किया था तेरह सौ रुपये के आसपास खरीदने के लिए। लेकिन मैंने ये भी कहा था ग्यारह सौ पचास बारह सौ का लेवल मुझे पसंद आता है खरीदारी के लिए, और मैं अभी भी अपने उस स्टेटमेंट पर कायम हूँ। मुझे लगता है कि यहाँ से अच्छे मौके ज़रूर बन सकते हैं HCL Tech में लॉन्ग टर्म के लिए। अगेन मैं यहाँ पर वर्ड यूज़ कर रहा हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं। लार्ज कैप शेयर है, तीन लाख सोलह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम पचपन लाख के अराउंड देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग की बात करें तो भैया खरीदारी देखने को मिली है म्यूचुअल फंड्स और इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा, और एफ I के द्वारा हल्की सी बिकवाली है, लेकिन बहुत बड़ी क्वांटिटी अभी भी एफ I के पास है।
प्रमोटर के पास 43.87% की होल्डिंग है, 20.43% की बहुत बड़ी होल्डिंग अभी भी एफआईएस के पास है। म्यूचुअल फंड ने बहुत बड़ी खरीदारी करी है, 7.84% की होल्डिंग 8.95% पर आ चुकी है। इंश्योरेंस कंपनी ने भी बड़ी खरीदारी करी है, 4.33% की होल्डिंग 4.44% पर है। तो अच्छी खासी क्वांटिटी में भैया बड़े फंड हाउसेस खरीदारी कर रहे हैं। और देखो इस कंपनी की खासियत यह है कि ये डिविडेंड भी अच्छा पे करता है और बोनस भी अच्छा पे करता है। और जो बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म है उनके टारगेट अभी भी बड़े हैं, चौदह सौ रुपये तक के टारगेट बड़े ब्रोकरेज फर्म के द्वारा देखने को मिल रहे हैं। आईसीआईसीआई डायरेक्ट का टारगेट एक हज़ार चार सौ तीस रुपये है, जबकि शेर खान का जो टारगेट है वो एक हज़ार पाँच सौ पचास का है। HCL Technology को लेकर एम की ग्लोबल का भी एक हज़ार चार सौ साठ रुपये का टारगेट है। तो टारगेट अभी भी बड़े बड़े ब्रोका बड़े बड़े फंड हाउसेस सॉरी बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म ने बड़े बड़े टारगेट दे के रखे हुए हैं। According to money control user सिर्फ सत्रह परसेंट लोग ही है जो बेचने की बात कर रहे हैं, वरना हर कोई खरीदने की सलाह देता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर यहाँ पर अगर हम देखें तो कंपनी के रेवेन्यू लगातार बढ़े हैं, पचहत्तर हज़ार करोड़ के आसपास के रेवेन्यू पहुंच चुके हैं इनके, अभी ये और बढ़ेंगे। और प्रॉफिट तो ग्यारह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का है। तो अगेन बेहतरीन प्रॉफिट्स है, बेहतरीन रेवेन्यू है कंपनी के और ये बढ़े हैं। इवन अगर हम दिसंबर क्वार्टर की भी मैं बात करूं तो एक हज़ार चार सौ चालीस करोड़ का इनको प्रॉफिट हुआ है, जो एक अच्छा प्रॉफिट है, बेहतरीन प्रॉफिट में मैं इसको मानता हूं। HCL Tech को लेकर अगर हम बात करें तो जैसे कि मैंने कहा कि कंपनी अच्छा डिविडेंड तो पे करती ही है, लेकिन बोनसेस भी अच्छा पे करती है। तो डिविडेंड पिछले साल इन्होंने पांच बार डिविडेंड पे किया था, इस बार बीस जनवरी इन्होंने इंटरिम जो लास्ट डे थी दस रुपये का ये डिविडेंड पर शेयर पे करेंगे। तो अगेन अच्छा डिविडेंड पे करेंगे और इस साल भी मुझे लगता है कि पांच बार डिविडेंड पे करेंगे। जनवरी में पे करेंगे, अप्रैल में भी पे करेंगे, जुलाई में भी करेंगे, अक्टूबर में भी करेंगे और बीच में कभी एक बार दो बार भी कर सकते हैं स्पेशल डिविडेंड करके। तो डिविडेंड अच्छा पे करते हैं, बोनसेस भी अगर हम देखें तो बहुत अच्छा पे करते हैं ये। वो दो हज़ार उन्नीस में, पंद्रह में, छः में बोनस पे कर चुकी है ये कंपनी। और मैंने कहा है कि मुझे लगता है कि यार दो हज़ार बाईस में ना या तो विप्रो, या तो इन्फोसिस, या तो टीसीएस, या तो एचसीएल, इन चारों में से कोई एक कंपनी बोनस ज़रूर अनाउंस करेगी और करनी भी चाहे, क्योंकि काफ़ी ऊपर शेयर पहुंच चुका है और हमेशा इस प्राइस पर इनके बोनस अनाउंस होते हुए नज़र भी आए हैं। पी रेशो अट्ठाईस का है, जबकि सेक्टर पी चालीस है, मतलब सस्ता शेयर है अभी इस वाई इस प्राइस पर, और इसीलिए पचहत्तर परसेंट एनालिस्ट आपको खरीदारी करने की भी सलाह देते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर अगर देखें तो खरीदारी करने का सही मौका है, क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर है, लॉन्ग टर्म में बैंक एफडी से भी अच्छा पैसा इसने बना कर दिया है। HCL Tech को लेकर मैं यही कहूँगा, देखो मुझे ये कंपनी पसंद आती है, ठीक है, लेकिन तेरह सौ रुपये के प्राइस पे नहीं, वहाँ पे मैं नहीं खरीदूंगा इसको, ये मैंने पहले भी कहा था। मुझे बारह सौ रुपये के नीचे का लेवल पसंद है, अभी जिस प्राइस पे है वो लेवल भी मुझे पसंद है और हर गिरावट में मुझे लगता है कि खरीदारी के मौके बनेंगे यहाँ से।
तो यही देखो, इससे पहले भी जब ये टूटा था शेयर तो इसने जो सपोर्ट बनाया था वो एक हज़ार एक सौ दस रुपये के आसपास का था। तो मुझे लगता है कि एक बढ़िया सपोर्ट के तौर पे काम करेगा, ग्यारह सौ रुपये का जो लेवल एक बढ़िया सपोर्ट के तौर पर काम करेगा, तो खरीदारी के मौके ज़रूर बनेंगे यहाँ पर। तो और खरीदारी करी है तो बने रहो लॉन्ग टर्म के लिए, अच्छा डिविडेंड तो पे करेगा ही करेगा और बोनसेस भी अच्छा खासा पे कर देगा ये आपको। इसके अलावा जैसे कि मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा था कि एक और शेयर है जिसके बारे में मैं वीडियो के अंत में बात करूंगा, और वो शेयर भी भैया है इन्फोएज। चार हज़ार सात सौ पैंसठ रुपये का शेयर है। ये देखने में आपको महंगा लगेगा, लेकिन एक महीने में अगर आप देखो तो बहुत ज़्यादा टूट चुका है ये। ये पाँच हज़ार छः सौ रुपये से लगातार टूट रहा है, पाँच हज़ार छः सौ रुपये से टूट रहा है ये। और इवन एक साल का मैं इसका ग्राफ दिखाने की आपको कोशिश करूँ तो पिछले एक साल में इन्फो एज लिमिटेड के शेयर में आठ परसेंट की गिरावट है। आप देखिए पहले भी शेयर चार हज़ार एक सौ अस्सी के आसपास था, बढ़िया बाउंस बैक किया, सात हज़ार रुपये तक चला गया, सात हज़ार रुपये तक। अब लगातार टूट रहा है यहाँ पर। अब कंपनी की बात को तो भैया तगड़ी कंपनी है ये, कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है। इन्फो एज के इनके खुद के बिजनेसेस अगर आप देखो तो नौकरी डॉट कॉम इन्हीं का है, नाइन्टी नाइन एकर्स इन्हीं का है, फर्स्ट नौकरी, नौकरी गल्फ डॉट कॉम, शिक्षा डॉट कॉम इन्हीं का है, जीवन साथी डॉट कॉम इन्हीं का है। और इतना ही नहीं, बड़ी बड़ी कंपनियों में इनका निवेश है, चाहे जोमैटो हो, जोमैटो में इनका काफ़ी बड़ा निवेश है। और इसके अलावा अगर हम देखें तो happy, happily unmarried, sorry happily unmarried में भी इनका इन्वेस्टेड है, कंपनी का नाम है ये। रेड मीडिया कंपनी में इनका निवेश है, वैकेशन लैब्स हो गया, उन्नति इनमें इनका निवेश है, डर्ट क्यू में इनका निवेश है, माई डाला पॉलिसी बाजार में इनका निवेश है। तो कंपनी अपने खुद के बिजनेस तो है ही बढ़िया, लेकिन एक बड़ी बड़ी कंपनियों में इनके निवेश है। तो मुझे इन्फो एज भी पसंद आता है लॉन्ग टर्म के लिए, और यहाँ पर भी अब खरीदारी के मौके बन सकते हैं, क्योंकि देखा जाए तो इससे पहले एक अच्छा सपोर्ट बना था इनका चार हज़ार और रुपये के आसपास, इवन चार हज़ार दो सौ, तो मुझे तो मैं कहूँगा कि अगर चार हज़ार पाँच सौ के नीचे ये शेयर जाता है तो बढ़िया मौके होंगे यहाँ पर। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और HCL टेक्नोलॉजीज़ के बारे में आप क्या सोचते हैं और इन्फो एज भी आपको कैसा लगता है उसके बारे में भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.